जो हीटर्स है ना वो मेले कुछ नहीं है मेरा खुद का पती मुझे आज अकेला छोड़ दिया है उससे बड़ी बुरी चिछ क्या है और मेरे लिए अज सच में मुझे बहुत अकेला पन लगा बहुत लोग बहुत तरह तरह की बात कर रहे हैं आज मैं गई थी डॉक्टर के पास और मैं अकेली गई थी मैं और मेरा भाई तो बाइक में गए थे और माधब को रखे गए थे कम से कम चार पाच घंटा चार पाच घंटा हां लग गया हमें आते जाते वहां पे आज पहली बार मैं अपने पती को छोड़के डॉक्टर के पास गई इतना मतलब होता है ना लाइफ का डिसीजन लेना अपने लिए तो वह चीज आज मैंने अपने पती को छोड़के किया कि बहुत कुछ सीखने के लिए मिला मुझे आज अकेले अगेले कभी ये सब किया नहीं है कभी अकेला संभाला नहीं नहीं है लेकिन आज संभाला है और और आज फील हो रहा था सच में आज मेरे को पहली बार फील हो रहा था कि सच में मैं अकेली हूं सच में भाई है मेरा खुद का ही भाई है कि कब तक आज मेरे को सच में केलापन लगा और रोना आ रहा था जब मैं बैठी थी रिशेप्शन में वहां पर मनलब साइड में रिशेप्शन के पास जित्ते भी लगे हो रहते हैं सोफा बगेरा तो वहां पर मैं बैठी थी तो वहां के लोग मुझे देख रहे थे कि मेरे आखों मे नमी है जित्ते भी वहाँ पे बैठी दी नर्स पगेड़ा सब लोग देख रहे थे मुझे कि इसके दिल में कुछ तो है यह वो जब सामने ही था रिशेप्शन के सामने ही था मैं अन्य अन्य में श में भात अकेला पन लंगा बहुत लोग बहुत थğटा थरह की बाध करेंव कि तिक वहां पडाओं के तो तो फरक पड़ेगा मुझे फरक नहीं पड़ता है मेरे हेटर्स जो मेरे बारे में सोचते हैं बोलते हैं मुझे फरक नहीं पड़ता सच तो यह है अगर फरक पड़ता तो मैं ऐसा वीडियो नहीं बनाती मेरे को बिल्कुल फरक नहीं पड़ता आपको पड़ता है आप ब्लॉग करो, I don't care, but मेरे लाइफ के साथ ऐसा हो रहा है, मुझे पता है, बात बनाना आता है लोगों को, आप लोग क्या हो, आप लोग तो मेरे लिए कुछ नहीं हो, जो हीटर से हैं, वो मेरे लिए कुछ नहीं है, मेरा खुद का पती मुझे आज अकेला छोड़ दिया है, उससे बड़ी बुरी चीच क्या है और मेरे लिए, है कोई बुरी चीच बताओ, आज इतना बड़ा एक काम किया, मेरे लिए बड़ा है, I know आप लोग के लिए छोटा होगा, लेकि मेरे लिए बड़ा है, क्योंकि हर चीज मैंने स्टार्टिंग से लेके, लेकिन आज मैंने स्टार्ट में आप आपकते, मिंठी होता है, अपने मसे सबकुछ साथ किया है, मेरे और आज मैंने आज किस सबकुछ किया, सबकुछ होता तो कार में जाते हम, बहुत मिस्कelle थी dadurch शोट, काफी टाइम हो गया कि अम लोग गाड़ी में भी नहीं बैठे बहुत मिस्करी थी मैं क्या करें रोना तो आता है ना अब देखो यहां पे इस जगह पे इस प्लैटफॉर्म में रोके ना कोई फाइदा नहीं है मेरे पती तक बोलते हैं मगर मचकी आसू तो आप लोग क्यों नहीं बोलोगे बताओ तो इस प्लैटफॉर्म में मेरे को रोके सिंपिती दिखा के शो नहीं करना है इतना बतारी हूं यहीं बहुत है मेरे लिए